आप सब के भूई शुनेवाज जी है रोपसी इसकी गुलाम नभी आजाज जी माननिये चेर्मिन सर सराप ने माननिये परधान मंत्री जी ने माननिये डिप्टी चेर्मिन साब ने और मेरे जितने भी यहां साथी है उस तरफ के या इस तरफ के सताधारी पार्टी के या विपक्ष और विशेश रूप से आपने और माननिये परधान मंत्री जी ने जिस तरह से भाविक हो करें मेरे बारे में कुछ शब्द बताए मैं बड़ी सोच में पढ़ गया कि क्या को हूँ है मैं इन इकतालीस बरसों में जो मेरा लिजिसलेटिव केरियर रहा अठाई साल इस हाउस में दस साल लोकसमा में तीन साल जमु किश्मीर की असमली में तो यह कहूंगा कि महराज से जीत क्या कि मैं कभी इधर से निकला इधर डूबा इधर डूबा उधर निकला उधर डूबा इधर निकला यह मेरा जीवन ऐसे ही रहा और संगर्ष का जमाना रहा और मैं आज बहुत सारी चीजों को छोटा करने के लिए कुछ शेरों में खत्म करते हैं शायर जो होते हैं उनमें एक बड़ी ताकत होती है उनके शेरों में कि हम लोग अगर दस घंटे का भाशन दें तो वो दिव शेर में खत्म कर देते हैं उसके तो मैं उसका फाइदा उठा रहा है चाहता हूँ वरना अगर मैं इतने एक ताली साल के इस आनभाव को अगर कहना चाहूंगा तो बहुत समय लगागा कही हफ़ते महीं नहीं लगेंगे लेकिन शुरू मैं करूंगा जिस बाद से मैंने पुलिटिकल केरियर शुरू किया है इस टूडिल लाइफ और कश्मीर में जमू कश्मीर में मेरा हाला मैं जमू से हूँ लेकिन मेरा डिस्टिक्ट में शमसेर सिंग जी जानते है मुस्लि मिजॉर्टी डिस्टिक्ट उसका असर कश्मीर का ज्यादा होता है जमू का कम असर पढ़ता है विशरी सुरूप से मुस्लिम्स में और उसके बाद कालेज और यूनिवर्स्टिक्टी तो मैं कश्मीर में ही पढ़ा और गांदी को पढ़ता था मैं नहरू को पढ़ता था मौलाना अजाद को पढ़ता था इन तीन की तो जो मैंने सीखा है देश बक्ती का स्कूल से लिए कर और वो देश बक्ती आज उन नाजवानों के नजर में जो सियाचीन में है जो जम्मू कश्मीर में कई दश्कों से है थंड में है बर्प में है उनके नाम से शुरू करता हूँ खून की मांग है इस देश की रक्षा के लिए खून की मांग है इस देश की रक्षा के लिए मेरे नजदी की कुर्बानी बहुत चोटी है दे दो ये ये मेरे मन में बच्वन से और स्कूल से ये बात रही और जब मैं कश्मीर के सबसे बड़े कॉलिज, S.P. कॉलिज सेरी परताब कॉलिज में पढ़ता था, मुझे याद है, वहां 14 अगस्त भी मनाया जाता था और 15 अगस्त भी मनाया जाता था हमारे कॉलिज में. और 14 अगस्त भी मनाया जाता है, और मिजर्टी उनकी थी, जो 14 अगस्त उनकी थी, और बहुत कम माइनार्टी थी, दरजंद के अंदर, जिसमें मैं भी था, और मेरे दोस्त थे जो 15 अगस्त में स्टाफ के और प्रिंसिपल के साथ रहने थी, और उसके बाद हम एक हफ़ता कालिज नहीं जाते थे, क्योंकि फिटाई होती है, तो उस वकत से निकल कर हम सोच के आए हैं, जिस सोच में आज हम सब हैं, और मुझे खुशी है इस बात की, कि इस सोच को बहुत सारी लोगों न, और मैं बढ़ाई देता हूँ, दूसरी पार्टी इसको भी वहाँ, नेशन कांफंस हो, पीडीपी हो, बीजेपी तो शुरू से ही, कौमी धारा की पॉलिटिक्स में थी, वो भी आइस्ता आइस्ता बड़े पैमाने पे आए, और कश्मीर आगे बढ़ा, मेरी हमेशा, यह सोच रही, क्या हम बड़े खुश किस्मत हैं, जन्नत, हिंदुस्तान ही, मैं तो आजादी के बाद पैदा हुआ, लेकिन आज, गूगल के जरीए, मैं पढ़ता हूँ, देखता हूँ, सुनता हूँ, यूटूब के जरीए पढ़ता हूँ, मैं उन खुश किस्मत लोगों में हूँ, जो पाकिस्तान कभी ने गया, लेकिन जब मैं पढ़ता हूँ, कि वहां किस तरह के हालात हैं, पाकिस्तान के अंदर, तो मुझे गोरो मैसूस होता है, मुझे फकर पैसूस होता है, कि हम हिंदुस्तानी मुसल्मान हैं। और बलकि अगर मैं आज कहूँगा विश्च में, किसी मुसल्मान को अगर गोरो होना चाहिए, वो हिंदुस्तान के मुसल्मान को गोरो होना चाहिए। हम ने इन पच्छ पेशले, 30-35 सालों से अफगानिस्तान से लेकर, पहले से देखे किस तरह से मुस्लिम देश खतम हो जा रहे हैं एक दूसरे के अंदर हो एक दूसरे से लड़ाई करते हुए वहां हिंदू तो नहीं है वहां कोई क्रिशन तो नहीं है वहां दूसरा तो नहीं है जो लड़ाई कर रहा है आपस में लड़ाई कर रहा है और जो क से ये कह सकते हैं के हमारे मुस्लमानों में वो बराइयां खुदान करे कि कभी भी लाए ऐ और आज हम झाने चरह को उढ़े हैं ये जोड़ाने, स्थोंग ये कह सकते हैं लेकिन यहां मेज्वर्टी कम्यूइटी को भी बोके कदम आगे बढ़ने की जिरूट तब ही मिजॉर्टी कमुनिटी दस कदम आगे बाड़ी मेरी हमेशा यह सोच चरहेगी पदानी शम्शेज शिंग जी ने मेरी कश्मीर की चीफ मिनसल बनने के बाद पहली पॉब्लिक मिटिंग के बारे में कभी सुना है के नहीं मैं जब सीम बना तो पहली पॉब्लिक मिटिंग सीम के तोर पे आपको आशजर होगा कहां ली होगी वो मैंने सोपर में ले जहां के सोपर में कोई कई दश्कों से पॉब्लिक मिटिंग कोई कर नहीं सकता आज में नहीं कर सकता शेहर में तो नहीं की लेकिन उसी कांशुंसी में की जहां गिलानी साहब है जो गिलानी साहब वहां से तीन दफ़ाए मिले चुनकिया और उस पबलिक मिटिंग में मैंने क्या कहा था के मेरी सरकार जमो कश्मीर के लोगों की सरकार हुगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग उसी सूच का हूँ कि जहां भी जाएं मुझे प्यार मिला लूँ बहुत प्यार मिला अन्षरमा जी ने जैसे बताया शरजी ने जैसे बताया कि इनको तो बहुत अर्से से जानता मुझे सौबहा की मिला और उसके लिए मैं बदाई देना चाहता हूँ और धनिबाद करता हूँ आज वो जिन्दा नहीं इंद्रा गांदी जी का संजे गांदी जी का जिन की वज़ा से मैं यहां पहुंचा और फिर काम करने का आवसर मुझे तकरिवन पांच अधधक्शों के साथ मिला और चार या पांच प्राइमिस्ट्रों के साथ मंतरी मंदल में काम करने का मिला लेकिन आवसर ये मिला कि मैं हिंदुस्तान के सभी 35-36 यूटीज और स्टेटों का इंचार्ज करने का आवसर मिला तो आज मेरे दोस्त भाई, बहने मैं यह कह सकता हूँ केंडुबान से लेकर और लक्षदीब तक और किश्मीर से लेकर कनिया कुमारी तक सिक्म से लेकर गुजराद तक ये बहुत एक चीज़ कमाई बहुत कुछ सीखा मैंने इस पार्ले में मुझे आवसर मिला पार्टी के जनसक्ति हम हो मंत्री के रूप है वो हिंद्रा जी के वक्त में मिला राजिव जी के वक्त मिला सोनिया गांदी जी के वक्त में वो आवसर उन्होंने मुझे पराप्त कराया राहुल गांदी जी के वक्त में और मुझे शायद बहुत सारे कम भुछों को ये अवसर प्राप्त हुआ होगा के जो अपनी अमर से दुगने के लोग थे और बड़े लीडर थे उनके साथ पार्टी की तरफ से मिटिंग करने का मौका मिला और पार्टी के साथ कई नेगोसेशन करने का मौका मिला उनमें जोती बसो जी थी करना निदी जी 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 जेलिलता जी के साथ मैंने अलाइंस किया करना करन जी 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 ते चंदर शेखर जी जी देवी लाल जी जी ते मलाइंग सिंग यादो जी ते परकाश सिंग बादल से अलाइंस दो नहीं किया लेकिन कई चीज़ें जब मैं मिनिस्ट अफ स्टेट होम था तब कई मिटिंगे हुई में जब देखता था इंप्लिमेंटेशन आफ पंजाब अकार्ड इसाम अकार्ड ये देखता था आएके गुजराज साब से सुबू सोनिंग जी से शाब तंगल जी से मुपनार जी से फारुग साब से मुफ्तिश साब से ये सब लोगं के साथ कई दफा और यही वज़ा है कि यहां भी उसी तरह से मैंने चला है तीन प्राइमिनस्टों के साथ मैं पार्लिमेंटरी अफियर्स मिनिस्टर रहा मैं उस बात को भूल नहीं सकता कि इंदरा जी फोतेदार जी और हमें बताती थी फोतेदार जी पॉलिटिकल सेकरेटरी थे मैं यहूत कॉंग्रस का प्रेजिरेंट था कहां जरा अटल जी से भी संपर्ग में रहा करो बीजेपी नहीं उन्हें नहीं कहां अटल जी से संपर्ग में रहा करो तो वो इस सोच की थी बाद मेर राजीव जी जब प्राइमिस्टर बने तो उन्हें कहां भाई अब विपक्ष की जो लोग हैं उनके पास तो दो अमेले एंपी हैं हमारा इतना बहुमत उनको भी तो अपनी कांस्यूंसी का काम करना हो होता होगा उनसे भी जरा पूछा करो जब पार्लिमेंटरी अफेर्स मेर्मिस्टर बना मैं उनके वक्त मेरा राजीव गौनीगे तो फिर एक दफ़ा फिर याद दिलाया कि आप बहुत सारे काम अपनी पार्टी के कराते हों भी पक्षके भी कुछ करते हो मैंने कहां मैं बिलकुल उनके भी पूछता हूँ जो जो बताते हैं हर चीज़ आपको बताने की जरूत नहीं हम अपने लेवल पे करते हैं और बाद में मैंने यही चीज मानी अटल बहारी वाजपाईजी से सीखी पांच साल एकानिमे से चानिमे तक मैं पारलिमेंटरी एफियर्स बिनिस्र रहा और भी पॉर्टफोलियो उस थे मेरे पांच और अटल जी विपक्ष के नीता रहे हमारे पास बहुमत नहीं था और अलाइंस भी नहीं था माइनाटी गामट था और उस माइनाटी गामट में अटल जी विहारी अटल बहारी जी वाजपाई जी कि पक्ष के नेता हो यह हाउस चलाना कितना आसान मुश्कुल हो सकता लेकिन मैं कहूंगा कि सबसे आसान हाउस चलाना उन पांच साल में मुझे अटल जी की लीडरिशिप हो और उन से सीखा मैं कि किस तरह से हल निकाला जा सकता विपक्ष की भी बात रहे और सरकार की भी बात रहे मैंने अपने L.O.P. के जमाने में ये कोशिश की कि हम यहां आए हैं लोगों ने हमको चुना है कानून बनाने के लिए लोगों ने हमें चुना है कि मसलूं का समयधान निकालने के लिए उनकी मुश्किलात उनके लिए रोजगार पैदा करना एमप्लाइमेंट करना डिवल्पमेंट करना विकास करना सडकें नहरे स्कूल कॉलेज हस्टाल बनाना पिश्वास हम से उड़ जाए इसलिए जब भी हम मैं अपने साथियों को भी समझाता था कि इसको मिक्स करो एक आद दिन विरो दिखाओ एक आद दिन जंगडा करो और बाकी दिन डिसकेशन करें यह मैंने हमेशा प्रियास के आपने मैं धनिवाद करता हूं मारे उस तरफ के भी साथियों को जिन्हों ने और इस तरफ के सबी लीडरों को जिन्हों ने उस प्रियास में पूरा अपना सहयोग दिया मैं अपनी बात गर्यमंत्री जी को स्टेट्मेंट देना था मैं उनका धनिवाद करता हूं और सबसे ज़्यादा धनिवाद में प्राइमस्ट करता हूं कि आपने सब को सुना आपने इतना समय दो घंटे से ज़्यादा यहां समय दिया आप बहुत बहुत हुए और सच है हकीकत अगर सच बताएं सर मेरे माता पिता की जब ड़त हुई मेरे आँखों से आंसों निकले लेकिन मैं चिला के रो नहीं पाए मैंने जिन्दगी में सिर्फ चिला के रोया और जब रोता है इनसान तो वो कोई चिला के रोने के लिए तो आपको आर्टिफिशल होने की ज़रुत नहीं वो थी पहली संजे गांदी की मौत इंडरा गांदी की मौत राजीव गांदी की मौत अलग अलग जगा थी क्योंकि तीनों मौतें अचानक हो गी थी शायद अगर नैचरल मौत होती तो वो चीख नहीं ने किल दी और चौथी थी जब सुपर सोनामी आ गया था उड़ी सा में नाइटिनाई मैं हॉस्पिटल गया अपने पिदा जी को दिखाने के लिए और उन्हें कहा कि इनको गलेपिंग कैंसर है मौझे तब तक ये गलेपिंग कैंसर का नहीं मौँ कैंसर मालूं गलेपिंग तो मैं पूछा इसका क्या मतलब हुआ कि जोग्राफिकर रेशो से बढ़ता है दो का चार चार का आठ आठ का सोलां सोलां का चौसर जो बढ़ जाता है और इसकी अपर लिमिट है एकीज दिन तो एकीज दिन आप कहीं मत जाओ दोपहर को मैं ये लेके आया और सुबा हमने प्रोग्राम बनाया कहीं जाने का इनको गुमाएंगे मिसिस गांदी का शाम को फोन आया कि वहाँ साइकलोन है कोई दूसरे जनल सेकरेटरी हैं वो जाना नहीं चाहते हैं और तुम ही जा सकते हो अब मैं उनको कहता कि मैं अगर मेरे डॉक्टर ने ये कहा है तो कहेंगी बाहना कर रहा तो मैं अपने पीता जी को छोड़कर मैंनका दो दिन में वापस आऊ गुजरात के ये उडिशा के डूंग के लिए एक नई बात करता हूँ क्योंकि इसका लुलू इसका गवा था वो इस दुनिया में नहीं रहा अमेरे का अंग्रिस का यंग लेडर था ये उस बहुत हाउस होल्ड है में है आज भी उडिशा जब एरपोर्ट पे पहुंचा तो एक हजार आदमी था लड़के लड़के तो कहा सर पैदल चलना है क्योंकि सारे पेड जो हैं शेहर पानी में है और सारे पेड सडकूं पर है तो ये दस बारा किलोमेटर पैदल चलना हूँ चले हम तो सबसे बड़ा काम क्या था पहला और मिनिस्टर कोई नहीं चीफ मिनिस्टर भागे थे मिनिस्टर भागे थे वोई एडिमिस्टरेशन को इस दुकाने तोड कर मैंने उनकी लिस्ट बनाई पुलीस की मदद से कि उनको ऐसे देंगे बार हमने है थ्यार लिए एक जंगल काटने के तीन रातें और तीन दिन और अटल जी से जाते हैं मैंने फॉन किसम पर किया अटल जी प्राहिमिस्ट कि ये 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 इस्तिती है और हम सड़क त्यार करेंगे तब आप आये ताके हम वहां सुमंदर तक पहुंचाएं तीन रात और तीन दिन हम तकरिवन एक हजार लड़के यूथ कांगरिस के मैंने लगाए काटने में और सड़क फिर पियम को फोन किया फिर वो हैलिकाप्टर से आये फिर उनसे राशन मंगा फिर उसके बाद मैंने सोनी हैं गांदी जी को कहा और वहां में रोया जब मैंने लाशें देखी सेंकडून लाशें तैर रही थी तैर रही थी जब हम सुमंदर के किनारे तक पहुंची रही ती जब हम सुमंदर के किनारे तक पहुंची रही वहां में चला के रोया वो चौती दफ़ा था और पांचवी दफ़ा जिसका उलेख मानिये परदान मंतरी जे ने किया और भाव खुए मैं 2005 में जब चीफ मिनसर बना नवंबर में और मैं में जब दर्बार कश्मीर में खुला तो मेरा स्वागत गुजरात के मेरे भाईयों और बेहनों की कुर्बानी से हुआ मैं अभी दोई दिन पहले पहुंचा था तो वहां स्वागत करने का मलिटन्ड का यही तरीका था कि आप हतिया करो गरीबों की तो वही स्वागत होता उसका मतलब था कि हम हैं इस गलत पहमी में न रहना निशाद बाग जो के राजभावन के साथ वहां बस से उस पे लिखा था गुजरात की बस उसमें हमारे तकरिमन चालीस पचास गुजरात के हमारे भाई बहने ट्यूरिस्त उस पे उन्होंने गरनेट लगा और मेरे खाल में दर्जन से ज़्यादा लोग वहीं अताहत हो गए और कई जखमी हो गए मैं फॉरन तुरन जगा पे पहुंचा लेकिन तब तक पुलीस ने वो हटा दिया फिर मैं जैसे माननी है परदान मंतरी जी इन्होंने भी डिफेंस मिस से बात की मैंने परदान मंतरी जी से बात की जहाज आया मी एट उनको लेने के लिए लेकिन जब मैं एरपोर्ट पे पहुंचा तो जाहर है स्क्योर्टी वाले कहते हैं कि सीमार हैं सीमार हैं एरपोर्ट पे यह सब जाने के लिए तियार थे हमारे जखमी भाई छोटे छोटे बच्चे तो जब मैं एरपोर्ट पे पहुंचा तो इन बच्चों ने जिसका किसी का पिता मर गया था किसी की मा मर गई थी वो रोते रोते मेरे टांगों से जब लिपड़ गए तो मैं जूर से मेरे आवाजे निकल गई ए खुदा ये क्या तुम ने किया मैं कैसे जवाब दो इन बच्चों को मैं कैसे जवाब दो उन बेहनों को जो यहां तफरी के लिए आए थे सेर के लिए आए थे और आज मैं लाशे लेकर इनके हवाले कर रहा हूँ उनके मता पिता के तो ये होने की जुरूई बात आज हम ये ल्ला से बगवान से यही दौा करते हैं कि इस देश से मिलिटिंसी खत्म हो जाए इस देश से आतिंवाद खत्म हो जाए हजारों हमारे स्क्यूर्टी फोर्सिस के आर्मी के पैरा मिल्टरी फोर्सिस के प्लीस के जवार मारे गए सिविलियन कई क्रास फाइरिंग में मारे गए हजारों हमारी बेटियां और माएं आज बेवा शायद उनका पती किसी का मिलिटिंड भी क्योंके मिलिटिंड होंगे क्रास फाइरिंग क्श्मीर के हालाथ ठीक हो जाएं मैं इस से पहले कि कुछ अशार बोलूँ पहले मैंने अपनी फोजियों के नाम बता था लेकिन ये शेर मैं बोलना चाहता हूं मेरे क्श्मीरी पंड़त भाईयों और बेहनों के लिए जब मैं क्श्मीर में पढ़ता था तो सबसे ज़्यादा वोट में यूनिस्टी में जब जीत के आता था तो क्श्मीरी पंड़त मेरे सबसे ज़्यादा लड़की ये लड़कियां वोट देते थे बहुत सारी लोगं को मालूम ने कि कश्मीर में लड़कियां हिंदुस्तान के मुकादले में सबसे ज़्यादा जम्मों में ने कश्मीर जुसकर मैं MSC कर रहा था तो साइंस में तिकरिम 50% लड़कियां होती थी और आर्ट्स में 90% तो ओर आल ज्यादा लड़कियां पोस्ट तो मैं जब यूनिवस्ट्री का एलेक्शन लड़ता था तो हमारे कश्मीरी पंड़त लड़के हुई या लड़कियां सबसे ज़्यादा वोट मुझे 100% मिलते थे मैं 99 भी नहीं को हूँ दोस्त हैं आज वो बिखरे हुए और जो बहुत अफसोस होता है जब मैं उनसे मिलता अपने क्लासमेट्स ये उनकश्मीरी मेरे भाई पंड़तों के नाम जिनके जो घर से बेकार हो गए उनकश्मीरी बेवाओं के जो बेवाएं हुई हैं और बच्चे होएं और जो वहां से बिशड़ गया उनके लिए शेर अर्ज़ करता हूं गुजर गया और ये हमारा जो आज मुदद खतम इसके लिए भी कह सकता हूं गुजर गया वो जो चोटा सा एक फसाना था फूल थे चमन था आश्याना था गुजर गया वो जो छोटा सा एक फसाना था फूल थे चमन थे था आशाना था नपूछ उजडे नशेमन की दास्ता गौसला उजड गया नपूछ उजडे नशेमन की दास्ता नपूछ थे चार तिनके बगर नाम आशाना तो था तो हम उस आश्टानियों को आप दोनों यहां बैटे हैं उसको फिर आश्टाना बनाए जो इस वकत उजड़ा हुआ है उसके लिए हम सब को प्रयास करना और मुझे जिसे मैंने बताया बहुत काम कर चुके हैं सेवा कर चुके हैं आश्वाद सबका मिला हैं मैं यही कोँगा दिल नाउमीद तो नहीं नाकाम ही तो है दिल नाउमीद तो नहीं नाकाम ही तो है लंबी है गम की शाम शाम ही तो है इतनी लंबी होगी सवेरा तो आई विंटर में जरा लंबी होती है तो लंबी है गम की शाम मगर शाम ही तो है सवेरा तो फिर आजाएगा और आखिर में ये को हुँगा चाहे हम याद यहां ना हुँगा लेकिन फिर उसके लिए को हुँगा बदलेगा न मेरे बाद भी मौजुए गुफटगू मैं जा चुका हूंगा फिर भी तेरी महफले मुए रहूंगा मानिये चेर्वन साथ मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ आपके साथ काम करने का मुझे आउसर मिला आप जब पार्टी के अधक्ष थे तब भी हमारी मुलाकात होती थी जब आप मंतरी बने तब भी बात होती थी जब यहाँ चेर्मेन बनने से वाइस प्रेजिनट आप बनने से पहले आप पार्लिमेंटरी अफेर्स मिनिस्टर थे और मैं अलोपी था तब भी हमाई सम्पर गहें लेकिन जिस तरह का आशरवाद जिस तरह का प्रेम जिस तरह का प्यार आपका चेर्मेन के तोर पे मिला और जो गाइडन्स मिली उसके लिए मैं हमेशा रिनी रहूंगा धन्यवाद करता हूं उसके लिए और आपके सने और प्यार के लिए मैं हमेशा धन्यवाद करता हूँ मानिये परधान मंत्री जी कई दफा टोका टोकी हुई और आपने कभी बुरा नहीं माना L.O.P. के वकत में बड़ी बड़ी लंबी स्पीचें आपके हुई मेरी हुई खास करके राश्पती के अभी बाशन पर उसमें लंबी तक्रियर होती थी कभी हम कुछ L.O.P. की जिम्मदारी करते थे लेकिन आपने वक्तिक तोर पर उसे कभी अपने खिलाफ नहीं दिया हमेशा भी आपने परसनल कंटेक्स को और पार्टी की जो जिम्मदारी है उसको दूर रख कभी एद हो दिवाली हो बर्डे हो उसमें बराबर आपने कभी भी कमीनी की फोन करने की सबसे पहले या तो मेरे पार्टी प्रिजिनन्ट का आता था या आपका आता था दो आदमी का तो अनिवार हमरे परदान मंतरी और कॉंग्रिस पे ज़र दिवाली और आपने हमेशा बताया कि कभी अपनी स्टेट के बारे में हो और कोई काम हो तो मुझे आप कभी भी बता रहा है मुझे याद है जब में लाजसाबा एलेक्शन लड़ने गया तो आपने कुछ कुआ कि भई आपको कुछ जूरूरत है ड़ का लड़ाई है आपका काडिडेट है मैं काडिडेट हू उसमें आप कुछ नहीं कर सकते तो यह एक परसेनल टच्च जो होता आदमी भाविक हो जाता आदमी सेंटिमेंटल हो जाता आदमी इमोशनल होता और मेरे संपर्ग तो विपक्ष के साथ आज से नहीं जब पहली दफ़ा मैं M.O.S. बना था तब से लेकर आज तक क्यूंके हम मिल के ही देश को चला सकते हैं लड़ाई करके गालियां दे करने के से हम अपने बात अपने भाशनों के जरीए कर सकते हैं मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूँ मैं माननी है डिप्टी चेर्मेन साथ मेरे यहां हम बेंच मेट रहे वो हमेशा मुझे याद रहेगा बहुत सिंपल आदमी है स्ट्रीट फारवर्ड है कभी-कभी हम नाराज होते हैं स्ट्रीट फारवर्ड लेकिन स्ट्रीट फारवर्ड हमेशा वो लोग नाराज होते हैं और शर्द पौर जी से लेकर और यादो जी से लेकर और सब हमारे लेडरों का तो मैं बहुत ही धन्यवाद सब सब लेफ्ट राइट एंड सेंटर नाम के हूँ कि कुछ नोंगा तो बहुत सारे हमारे साथी नाराज होंगे तो चेर्मन साब से लेकर और अरदान मंतरी जी से लेकर मैं सेकरेटरी जन्रल साब का कैसे और सेकरेटरेट का कैसे धन्यवाद कर सकता हूँ मुश्किल है करना क्योंकि इनका सयोग मिला बहुत हमेशा हर वक्त जब भी हमने कुछ चाहा इंफार्मेशन पार्लिमेंट की या कोडिनेशन के बारे में आप तक पहुंचने की बात की तो सेकरेटरी जनरल साब ने और सेकरेटरी इतने हमेशा हमारी मदद की है और आखिर का आखिर इस शेर से मैं आप से विदाई लेता हूं और इंशा आप लों से बोड नहीं आएगी याद तो बर्सों नहीं आएगी मगर जब याद आओगे तो बहुत याद आओगे जाने बाद गुडामनेभी जी अफरेंट सब वे और अधर इंपर्टन तो